Good morning students, कैसे हैं आप बच्चे? आज हम आपके साथ एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है Accounting equation. ये आपका चैप्टर नंबर फाइव होगा क्लास इलेवेंथ का, ठीक है बच्चे। इसके पहले मैं आपको बता दूं, अ, मैं अपने YouTube channel Accounts Boss पे आपको चैप्टर वन जो कि इंट्रोडक्शन टू अकाउंटेंसी है, चैप्टर टू जो बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स है, चैप्टर थ्री अकाउंटिंग प्रिंसिपल और chapter number four basis of accounting मैंने डाल रखा है अपने YouTube channel Accounts Boss पे क्लास इलेवेंथ का, वो भी कंप्लीट एकदम डिटेल में। जिनको ढूंढने में परेशानी हो वो प्लीज प्लेलिस्ट में जाइएगा। प्लेलिस्ट में जाके आप क्लास इलेवेंथ के नाम से जो भी चैप्टर होगा उसको ओपन करेंगे तो उसमें उनके लेक्चर्स मिल जाएंगे। वो भी लेक्चर सीरियली आपको मिलेगा वन टू थ्री फोर five six ऐसे करके। फिर भी आपको कोई डाउट हो, अगर आप ढूंढ नहीं सको प्लेलिस्ट से मेरे लेक्चर्स को, तो प्लीज़ आप कमेंट करिए कमेंट बॉक्स में, मैं वहाँ पे लेक्चर आपको डाल दूंगा, पोस्ट कर दूंगा अपने कमेंट बॉक्स में। लेकिन बड़ा आसान है, आपको क्या करना है, Accounts Boss को ओपन करना है। Accounts Boss को ओपन करने के बाद उसके प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में जाने के बाद क्लास इलेवेंथ का चैप्टर वाइज ढूंढना है और हर चैप्टर में जो भी चैप्टर होगा उनमें जाएंगे तो लेक्चर नंबर वन करके, टू करके, थ्री करके ऐसे होगा। मतलब हर चैप्टर में बहुत सारे लेक्चर्स होंगे, ठीक है ना। तो बस सिंपल सी बात है, आपको प्लेलिस्ट में जाके ढूंढ लेना है, ठीक है बच्चा। तो आइए आज हम लोग देखते हैं चैप्टर नंबर फाइव में क्या पढ़ने वाले हैं। तो आज हम लोग जानेंगे meaning of accounting equation, effect of transaction and types of accounting equation और फॉर्मेट जानेंगे Accounting equation का क्या फॉर्मेट है। जैसे कि मैं बता दूं, आज जिसका आपको इंतजार था, बहुत दिन से हम लोग का थ्योरी चैप्टर चल रहा था, प्रैक्टिकल स्टार्ट नहीं हो रहा था, तो आज क्लास इलेवेंथ में आपको प्रैक्टिकल मतलब कुछ बनाने वाला काम शुरू होगा, जिसका आपको बेसब्री से इंतजार था, वो घड़ी अब आ गई है, ठीक है बच्चे। तो आइए इसका हम एंजॉय करते हैं, थोड़ा सा जानते हैं। आइए इस चैप्टर में हम लोग जानते हैं सबसे पहले Accounting equation का मीनिंग क्या है। An accounting equation is a mathematical expression. ये जो Accounting equation है ना, वो एक मैथमेटिकल इक्वेशन है, एक्सप्रेशन है, जो आपको दिखाता है, क्या दिखाता है कि जितने भी एसेट्स हैं आपके फर्म का, वो इक्वल होंगे किसके भाई? लायबिलिटीज के और कैपिटल जो मालिक ने कंट्रीब्यूट किया है उसके। मतलब सिंपल सी बात अगर हम बात करें तो जित जो मेरी एसेट्स हैं हमारी फर्म का, वो फर्म के लायबिलिटीज और कैपिटल्स के बराबर होगी हमेशा। ये मेरा Accounting equation कहता है। ठीक है, सिंपल सी बात है कि जितने भी फर्म है, मान ले ये फर्म है, ये फर्म है, और इस फर्म के जितने भी एसेट्स हैं, संपत्ति हैं, वो इस फर्म के लायबिलिटीज और कैपिटल के बराबर होगा। यही Accounting equation कहता है। ठीक है बच्चों, अब यहां से आप अपने मन से फॉर्मूला बना सकते हैं। कैपिटल इक्वल टू बोल सकते हैं कि assets minus liabilities, assets minus liabilities. और जब हम ये लायबिलिटीज लिखते हैं ना मेरे बच्चे, तो ये लायबिलिटी रिप्रेजेंट करता है सिर्फ और सिर्फ एक्सटर्नल लायबिलिटी का। किसको रिप्रेजेंट करता है मेरे बच्चे? एक्सटर्नल लायबिलिटीज का। एक्सटर्नल लायबिलिटीज किसको बोलते हैं? Outsider liabilities. Outsider liabilities किसको बोलते हैं? वैसा लायबिलिटी जो फर्म का दूसरे के ऊपर निकल रहा है, पेमेंट करना है, लायबल है, फर्म लायबल है बिजनेस से बाहर के किसी लोगों को पेमेंट करने के लिए, उसको बोलते हैं एक्सटर्नल लायबिलिटी, आउटसाइडर लायबिलिटी। और ये जो कैपिटल है ये भी लायबिलिटी है, लेकिन हम लोग बोलते हैं ऑन, ये बोल सकते हैं इंटरनल लायबिलिटी। इसको क्या बोल सकते हैं बच्चे? इंटरनल लायबिलिटी। ये एक इंटरनल लायबिलिटी है। क्लियर हो गया? अगर आप दूसरा फॉर्मूला इसी से ड्राइव करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे लायबिलिटीज इक्वल टू भी निकाल सकते हैं कि लायबिलिटीज इक्वल टू, भाई मैथ है, थोड़ा सा लीनियर इक्वेशन आपने पढ़ा होगा तो आप उसका इस्तेमाल करके यहाँ बना सकते हैं कि एसेट्स माइनस अगर हम कैपिटल डिडक्ट कर दे तो मेरा ये लायबिलिटी निकल जाएगा, वो लायबिलिटी जो हम एक्सटर्नल लायबिलिटीज के बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है बच्चा, तो जाहिर सी बात है हमारा जो Accounting equation है उसमें हमारा दो साइड है, जैसे कि मान लेते हैं एसेट्स है और ये लायबिलिटीज प्लस कैपिटल है, लायबिलिटीज प्लस कैपिटल है, तो यहाँ पे आपको दो साइड है, एक तो आपका लेफ्ट हैंड साइड है जिसको एलएचएस बोलेंगे, और यहां से यहां तक ये राइट हैंड साइड है, ठीक है, आरएचएस। तो Accounting equation एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है जिसमें आपको मिलेगा एलएचएस और आरएचएस की वैल्यू इक्वल। ठीक है बच्चा, दूसरी कंसेप्ट थोड़ा जाने। ये जो Accounting equation है, ये जो Accounting equation है आप पूछ सकते हैं कि सर ये कौन सा अकाउंटिंग प्रिंसिपल पे बेस्ड है, मतलब कौन सा अकाउंटिंग प्रिंसिपल इस पे अप्लाई होता है हमारा Accounting equation पे। तो वहां पे होता है बच्चे ड्यूअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल। नाम सुने होंगे ड्यूअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल का। यही ड्यूअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल जो है इस पे अप्लाई होता है। और ड्यूअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल क्या बोलता है कि जितने भी ट्रांजैक्शन है, जितने भी ट्रांजैक्शंस हैं, जितने भी लेन देन है, उसका दो इफेक्ट होता है। या तो वो डेबिट होगा या तो वो क्रेडिट होगा। हाँ, ये एक अलग बात है कि हर डेबिट के लिए क्रेडिट होगा और हर क्रेडिट के लिए डेबिट होगा इक्वल अमाउंट से। हाँ, इसमें अकाउंट्स ज्यादा हो सकते हैं लेकिन अमाउंट इक्वल होगा। मतलब जो डेबिट है वो क्रेडिट के बराबर होगा और जो क्रेडिट है वो डेबिट के बराबर होगा। हो सकता है कि इसमें दो अकाउंट हो, इसमें एक अकाउंट हो, लेकिन इनकी अमाउंट जो होगी वो बराबर होगी। ये भी हो सकता है कि इसमें तीन अकाउंट हो और इसमें दो अकाउंट हो, लेकिन इनकी अमाउंट बराबर होगी। मैं अमाउंट की बात कर रहा हूं, अमाउंट इक्वल होगा, अमाउंट जो है इक्वल होगा। अकाउंट डिफर कर सकता है, डेबिट में हो सकता है दो अकाउंट हो, क्रेडिट में एक ही अकाउंट हो, तो अकाउंट डिफर कर सकता है, अमाउंट डिफर नहीं करेगा। ये ड्यूअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल का रूल है। तो अकाउंटिंग प्रिंसिपल इसी ड्यूअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल पे बेस्ड है। बात समझ गए? क्लियर है? तो आइए, हमने बच्चे देखा, ये जो मेरा Accounting equation है, हमने देखा कि एसेट्स इक्वल टू ये जो लायबिलिटीज है, एक्सटर्नल लायबिलिटीज की हम बात कर रहे हैं, प्लस कैपिटल के बराबर होता है। अब सवाल होता है कि सर एसेट्स क्या होता है, लायबिलिटीज क्या होता है, कैपिटल क्या होता है। तो बच्चे मेरे प्लेलिस्ट में आप जाके chapter number two, chapter number two basic accounting terms, basic accounting terms को अच्छे से जाके देख लीजिए। और जब बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स का फर्स्ट छह लेक्चर आप देखेंगे, छह पॉइंट, तो आपको एसेट, लायबिलिटी और कैपिटल का पूरा जानकारी हो जाएगा। क्योंकि, क्योंकि जब तक आप नहीं जानते एसेट्स क्या होता है, लायबिलिटीज क्या होता है, कैपिटल क्या होता है, तब तक आपको कुछ समझ में नहीं आएगा Accounting equation का प्रैक्टिकल। आइए थोड़ा हम लोग जानते हैं, इसको जरा हम लोग नंबरिंग कर देते हैं। ये आपका नंबर वन हो गया, ये नंबर टू हो गया और ये नंबर थ्री हो गया।
तो आइए नंबर वन के बारे में थोड़ा सा एग्जांपल देखते हैं। एसेट्स, जैसे कि हमने पढ़ा है एसेट्स के बारे में, जो हमको फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट प्रोवाइड करता है हम उसको एसेट्स बोलते हैं। जैसे कि land, building, furniture, plant and machinery, अलग अलग भी हो सकता है, जॉइंट भी हो सकता है, ठीक है। Debtor, stock, prepaid expense, prepaid expense, accrued income, accrued income, ठीक है। बिल्स रिसीवेबल भी होगा, बिल्स रिसीवेबल, रिसीवेबल, ठीक है। और अनगिनत बहुत सारे होंगे, जो बेसिक है वो हम आपको बता दें। कैश होगा, बैंक होगा, ईटीसी। ये सारे एसेट्स आपको याद करने होंगे। एग्जाम्पल आपको पहचानना होगा कि ये लैंड है एसेट होगा, बिल्डिंग है एसेट होगा, फर्नीचर है एसेट होगा, प्लांट एंड मशीनरी है एसेट होगा, डेटर है एसेट होगा, स्टॉक है एसेट होगा, प्रीपेड एक्सपेंस है एसेट होगा, एक्रूड इनकम है एसेट होगा, बिल्स रिसीवेबल है एसेट होगा, कैश है एसेट होगा, बैंक है एसेट होगा। ये आपको अपने दिमाग में डालना होगा। आप या तो डिफिनीशन से जाके समझ लीजिए क्यों एसेट है, या आप एसेट्स याद कर लीजिए कहीं से भी। नंबर टू लायबिलिटीज, नंबर टू है लायबिलिटीज। यहां पे आपको मिलेगा बैंक लोन, सिंपली लोन भी हो सकता है, क्रेडिटर होगा, बिल्स पेबल होगा, बिल्स पेबल एक ही वर्ड है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस होगा, एडवांस इनकम होगा, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, ठीक है, और न जाने बहुत सारा होगा, बैंक ओवरड्राफ्ट भी होगा, बैंक ओवरड्राफ्ट। तो ये सारे आपको एसेट्स आपको देखने का मिलेगा। तीसरा का बात करें, थर्ड वाला, तो थर्ड वाले में आपको मिलेगा बच्चे कैपिटल।
और कैपिटल तो जानते हैं amount introduced by owner in the business. जो भी मालिक है, मान लो ये मालिक है, ऑनर है, ऑनर है और ये उसका बिजनेस है। अब इस बिजनेस में इस ऑनर ने जितना पैसा इन्वेस्ट किया, लगाया, हम उसको बोलते हैं कैपिटल। क्लियर है? ये मालिक जो बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट किया हम उसको बोलते हैं कैपिटल। क्लियर? कोई दिक्कत नहीं है, सारे पॉइंट्स क्लियर है। आइए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा जानते हैं नंबर वन को थोड़ा डिटेल में, एसेट्स का। ठीक है, जब भी एसेट्स याद कीजिएगा इंट्रोड्यूस होगा, जब भी इंट्रोड्यूस होगा मतलब बिजनेस में आएगा तो हम इसको प्लस करेंगे यानी ऐड करेंगे। और जब भी एसेट्स बाहर जाएगा, बिजनेस से बाहर जाएगा, तो वैसे स्थिति में हम उसको लेस करेंगे। ठीक है, यानी लेट सपोज इसको थोड़ा सा चार्ट में हम लोग समझ लें। सपोज that ये मेरा बिजनेस है, ठीक है बच्चा, और इस बिजनेस में जो एसेट्स आएगा, ये बिजनेस में जो एसेट्स आएगा, ये हमारा बिजनेस है, याद रखिएगा। और जब भी बिजनेस में एसेट्स आ रहा है, लग रहा है, एसेट्स वहां परचेज हो रहा है, तो वैसी स्थिति में हम ऐड करेंगे। और जब भी बिजनेस से बाहर जाएगा एसेट, बिकेगा, घटेगा, तो वैसी स्थिति में हम इसको लेस करेंगे। क्लियर हो गया एसेट्स के बारे में। दूसरा लायबिलिटीज के बारे में, ये बिजनेस है और जब भी बिजनेस कोई लोन लेगा, लायबिलिटी लेगा, तो बिजनेस में बढ़ेगा, लोन बढ़ेगा, लायबिलिटी बढ़ेगा, तो हम उसको ऐड करेंगे। और जब भी हम लायबिलिटी का पेमेंट करेंगे तो वैसे स्थिति में हम उसको लेस करेंगे। अभी हमको रूल्स याद रखने हैं, कब हमें ऐड करने हैं, कब हमें लेस करने हैं। ठीक है बच्चे, number four, three, sorry number three, capital. और कैपिटल में थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, थोड़ा सा ध्यान देना है कि ये जो बिजनेस है ये जो बिजनेस है हमारा, आपका, जब भी हम इसमें इंट्रोड्यूस करेंगे ना, बिजनेस में कैपिटल इंट्रोड्यूस करेंगे, लगाएंगे, इन्वेस्ट करेंगे, वैसे स्थिति में हम उसको ऐड करेंगे। दूसरा, बिजनेस में जब भी आपको प्रॉफिट होगा, रेवेन्यू होगा, इनकम होगा, तो वैसे स्थिति में फिर आप क्या करेंगे बच्चे, ऐड करेंगे। अब समझ गए कब कब ऐड करेंगे? यहाँ पे दो कंडीशन है। जब बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करेंगे तब भी कैपिटल को ऐड करेंगे आप, और जब भी प्रॉफिट होगा, रेवेन्यू होगा, इनकम होगा, तब भी आप कैपिटल में बढ़ाएंगे, कैपिटल में प्लस करेंगे, है ना। और कैपिटल में माइनस कब करेंगे? जब आपका ड्राइंग होगा, नंबर वन, या बोल सकते हैं नंबर टू, जब आपका लॉस होगा या आपको कोई एक्सपेंस होगा, वैसे स्थिति में इन दोनों ही सिचुएशन में आपको लेस करना है, कैपिटल को लेस करना है। तो आप जरा देख लीजिए फिर से, एसेट्स जब भी बिजनेस में आएगा, परचेज होके आए या एक्वायर करके आए, तो हम उसमें ऐड करेंगे, प्लस करेंगे, एसेट्स में प्लस करेंगे। और जब भी बिजनेस से एसेट्स बाहर जाए, बिके या घटे, डिप्रिसिएट हो, वैसी स्थिति में हम उसको माइनस करेंगे। क्लियर हो गया? लायबिलिटीज जब भी हम लेंगे तो हम प्लस करेंगे, और लायबिलिटी का पेमेंट करेंगे तो हम माइनस करेंगे। लायबिलिटीज में प्लस करेंगे, लायबिलिटीज में माइनस करेंगे। जब भी हम कैपिटल बिजनेस में लगाएंगे तो हम कैपिटल में जाके जोड़ देंगे। अगर बिजनेस में प्रॉफिट होगा, रेवेन्यू होगा, इनकम होगा, तो भी हम जाके उसमें प्लस कर देंगे। ठीक है बच्चे, माइनस कब करेंगे? जब ड्राइंग होगा तो माइनस कर लेंगे, जब लॉस और एक्सपेंस होगा तब पर भी हम माइनस कर देंगे। तो थोड़ा बहुत ये रूल्स आपको याद होना होगा। अब सवाल ये उठता है कि सर रेवेन्यू प्रॉफिट वाला कुछ आइटम बना दी, बता दीजिए। तो बच्चे प्रॉफिट, रेवेन्यू, इनकम वाले कुछ आइटम को आप नोट कर लें, जैसे कि सेल्स हो गया, इंटरेस्ट रिसीव हो गया, इंटरेस्ट रिसीव हो गया, कमीशन रिसीव्ड हो गया, है ना, कमीशन रिसीव्ड हो गया, रेंट रिसीव हो गया, सब में रिसीव्ड वर्ड लगा हुआ है, है ना। डिस्काउंट रिसीव्ड हो गया, डिस्काउंट रिसीव्ड हो गया, ठीक है मेरे बच्चे। सेल्स हो गया, इंटरेस्ट रिसीव हो गया, कमीशन रिसीव हो गया, रेंट रिसीव हो गया, डिस्काउंट रिसीव्ड हो गया, या सेल्स खुद हो गया। सेल्स तो हम लिख ही चुके हैं, सॉरी सेल्स तो हमने लिख ही दिया है, तो दोबारा तो लिखेंगे नहीं हम, ठीक है। तो वैसे स्थिति में या डिविडेंड रिसीव हो गया, डिविडेंड रिसीव्ड ईटीसी, वैसे स्थिति में आप कैपिटल को बढ़ा देंगे। इन सारे ही सिचुएशन में कैपिटल को आप क्या कर देंगे, बढ़ा देंगे, ठीक है बच्चे। आगे देखिए, लॉस एक्सपेंस का केस, खर्चे का केस, ठीक है। आप रेंट पे किए, कमीशन पे किए, सब पेड है, और पे के लिए पे नहीं भी लिया है तो हम पे समझेंगे। सैलरी दिए स्टाफ को, है ना, डिस्काउंट दिए, डिस्काउंट रिसीव नहीं, डिस्काउंट पेड किए, है ना। तो ये सारे ही सिचुएशन, खर्चे के बहुत सारे एग्जाम्पल होते हैं। अब वन बाई वन क्वेश्चन हम जब बताएँगे तो आप समझ जाएँगे। वैसे स्थिति में आप कैपिटल से इसको माइनस कर देंगे और ये वाले आइटम कैपिटल में जाके हम प्लस कर देंगे, ठीक है बच्चे। ये तो हुई बेसिक रूल्स, ठीक है। आगे जरा इफेक्ट ऑफ ट्रांजैक्शंस का पढ़ते हैं हम लोग topic, effect of transactions. Transaction का कितने तरह का इफेक्ट हो सकता है? सबसे पहला, either both sides of the equation, either both sides of the equation by the same amount, same amount से दोनों तरफ इफेक्ट पड़े Accounting equation का, मतलब कोई ट्रांजैक्शन हुआ जिससे Accounting equation के दोनों साइड एलएचएस और आरएचएस में सेम अमाउंट से इफेक्ट आया। दूसरा हो सकता है और one side of the equation, of the equation only, एक ही साइड हो, बाय बोथ, या तो इंक्रीज कर जाए इंक्रीजिंग, या डिक्रीज कर जाए decreasing, by the equal amount, amount equal होना चाहिए, by the equal amount. ठीक है बच्चे, या तो इक्वेशन के एक साइड में ही बढ़ जाए या एक ही साइड घट जाए, है ना, या एलएचएस में हो या आरएचएस में हो, Accounting equation पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो हर एक ट्रांजेक्शन का Accounting equation पे दो तरह का इफेक्ट पड़ेगा। उसी के बेसिस पे हम लोग बांटे हैं types of accounting equation, types of accounting equation. इसी के बेसिस पे हम लोग टाइप्स ऑफ Accounting equation डाले हैं। छह टाइप्स टोटल होते हैं बच्चे। पहला नंबर वन, या तो एसेट्स बढ़ेगा या तो एसेट्स इंक्रीज करेगा, ठीक है, या तो एसेट्स इंक्रीज करेगा, ठीक है, या तो एसेट्स डिक्रीज करेगा, या तो एसेट्स इंक्रीज किया या तो एसेट्स उसी समय डिक्रीज किया। Accounting equation में कोई फर्क पड़ा? मतलब अगर कोई सामान खरीदते हैं, मतलब कुछ भी ऐसा करते हैं जिस ट्रांजैक्शन से एसेट्स ही बढ़ा और एसेट्स ही घट गया, हम ट्रांजैक्शन का नाम ले सकते हैं। अगर हम कोई सामान कैश में खरीदते हैं, एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं इसका, purchase of goods on cash, purchase of goods on नहीं इन लिखिए, purchase of goods in cash. ये जो ट्रांजैक्शन है इसमें हम बताएँगे, वैसे अभी अब एग्जांपल लिए है, ये वैसा ट्रांजैक्शन है जिसमें एसेट्स ही इंक्रीज करेगा और दूसरा एसेट्स घटेगा, तो Accounting, Accounting equation में कोई चेंजमेंट नहीं होगा। Accounting equation में L H S R H S हमेशा इक्वल होगा। नंबर टू, नंबर टू, या तो इंक्रीज इन एसेट हो और दूसरा उसी समय इंक्रीज इन लायबिलिटी हो, या तो एसेट्स भी बढ़े और उसी समय लायबिलिटी भी बढ़े, तो Accounting equation में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एग्जाम्पल भी बोल सकते हैं इसका एग्जाम्पल, सेम एग्जाम्पल में क्रेडिट लिख दो, purchase of goods इन क्रेडिट, उधार में हम गुड्स खरीद लिए, तो वैसे स्थिति में आप देखेंगे एक एसेट बढ़ गया और एक लायबिलिटी घट गया, तो एलएचएस बढ़ा और, और लायबिलिटी सॉरी दोनों ही बढ़ गया, बोथ हैव इंक्रीज्ड, एलएचएस भी बढ़ गया और आरएचएस भी बढ़ गया, तो Accounting equation में कोई फर्क नहीं पड़ा, एलएचएस आरएचएस के बराबर रहा, है ना। तीसरा टाइप हो सकता है इंक्रीज इन एसेट, हमारा एसेट्स बढ़ गया, उसी समय साइमल्टेनियसली हमारा जो कैपिटल है वो भी इंक्रीज कर गया, बढ़ गया, तो भी हमारा Accounting equation में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एग्जाम्पल ले लो, स्टार्टेड बिजनेस विथ कैश, एक्स लिख लो, X started business with cash, X नाम का एक बिजनेसमैन है जो एक बिजनेस स्टार्ट करता है कैश से। तो आप देखेंगे इस ट्रांजेक्शन में कि एसेट बढ़ा और कैपिटल बढ़ा। मैं प्रूफ करूँगा इस ट्रांजेक्शन को, घबराने की जरूरत नहीं है, बस हम एग्जांपल अभी आपको सिखा रहे हैं, थोड़ा नाम के साथ आप, आ, होता है ना, थोड़ा सा याद रहेगा आपको कुछ कुछ ट्रांजेक्शन, है ना। अब आते हैं, ये ले लो एसेट्स, शॉर्टकट लिखते हैं, और ये ले लो लायबिलिटी। वैसा ट्रांजेक्शन जिसमें एसेट्स भी घट जाए, माइनस हो जाए, या लायबिलिटी भी घट जाए उसी समय साइमल्टेनियसली, Accounting equation में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एग्जाम्पल ले लें, creditor paid in cash, creditor को हम कैश पे कर दिए, तो वैसे सिचुएशन में एसेट्स घटेगा और लायबिलिटी भी घटेगा। पांचवा, एसेट्स ही ले लो और कैपिटल ले लो, है ना। वैसा ट्रांजेक्शन जिसमें एसेट्स ही घट जाए और कैपिटल भी घट जाए, एसेट्स भी घट जाए और कैपिटल भी घट जाए, Accounting equation में क्या फर्क पड़ेगा, बराबर ही होगा। एग्जाम्पल ले लो, withdrawal of cash from business by the proprietor for personal use. Personal use के लिए बिजनेस से कैश निकाल ले तो कैपिटल भी घटेगा और कैश भी घटेगा। छठा, छह केस टोटल होता है।
आपका एक लायबिलिटी बढ़ जाए और उसी समय एक लायबिलिटी घट जाए, साइमल्टेनियसली एक एसेट्स घट बढ़ जाए, एक लायबिलिटी बढ़ जाए और एक लायबिलिटी घट जाए। For example acceptance of bills payable, हम समझाएंगे, थोड़ा सा पेचीदा है आप लोग के लिए। मतलब क्रेडिटर्स को हम बिल्स पेबल इशू कर दिए, एक्सेप्ट कर लिए क्रेडिटर के बदले में, तो वैसे स्थिति में एक लायबिलिटी बढ़ेगा और दूसरी लायबिलिटी घट जाएगा, तो भी हमारे Accounting equation में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर मैथमेटिकल सब जगह देखेंगे तो हमने Accounting equation क्या पढ़ा था, asset equal to liability plus capital. तो अगर हम सोचो कि अगर हम पहला वाला हम बात करें नंबर वन, जो एसेट्स बढ़ा और एसेट्स घटा, अब यूं सोचो एसेट्स बढ़ जाए और उसी समय एसेट्स घट जाए तो Accounting equation में क्या फर्क पड़ेगा। हम पांच रुपया यहाँ प्लस कर दिए और पांच रुपया माइनस कर दिए, Accounting equation में कोई फर्क पड़ा? नहीं पड़ा मेरे बंधु, बिल्कुल नहीं पड़ा सर। दूसरा केस देखो, increase in asset increase in liability. मान लेते हैं एसेट्स हम बढ़ा दिए पांच रुपया से और लायबिलिटी भी पांच रुपया से बढ़ा दिए, Accounting equation में कोई फर्क पड़ा? नहीं, L H S R H S बराबर ही होगा, L H S R H S बराबर ही होगा। यहां पे भी नंबर थ्री देखो, इंक्रीज इन एसेट और इंक्रीज इन कैपिटल, हम पांच रुपया से एसेट बढ़ा दिए और पांच रुपया से कैपिटल बढ़ा दिए, क्या फर्क पड़ेगा? फिर भी तो Accounting equation इक्वल है। चौथा जरा देखो, एसेट्स घटा दिए और लायबिलिटी भी घटा दिए, मतलब यहां भी माइनस पांच कर दिए और यहां भी माइनस पांच कर दिए, क्या फर्क पड़ा Accounting equation पे? कोई फर्क नहीं पड़ा। पांचवा, एसेट्स घटा दिए और कैपिटल भी घटा दिए, मान लो पांच पे यहां भी माइनस कर दिए और पांच पे कैपिटल भी माइनस कर दिए, फिर भी Accounting equation बराबर होगा। छठा, लायबिलिटी में ही बढ़ा दिए और लायबिलिटी में ही घटा दिए, मान लो यहाँ पांच रुपया घटा दिए और यहाँ पांच रुपया जोड़ दिए, तो लायबिलिटी में बढ़ा दो और लायबिलिटी में घटा दो, Accounting equation में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये टोटल छह केसेस ही बनेगा, इससे ज्यादा नहीं बनेगा। ये जरा आपको याद करना होगा, समझना होगा कि किस किस ट्रांजेक्शन से क्या क्या प्रभाव पड़ेगा, वही तो Accounting equation का फॉर्मेशन होता है। आप Accounting equation समझ गए।
दूसरी बात, कंडीशन थियोरेटिकल लेवल में आ सकता है कि एग्जाम्पल बताओ, वैसा एग्जाम्पल बताओ जिसमें एसेट्स बढ़ जाए, एसेट्स घट जाए, लायबिलिटी बढ़ जाए, लायबिलिटी घट जाए, या एसेट्स भी बढ़ जाए, लायबिलिटी भी बढ़ जाए, एसेट्स भी घट जाए, लायबिलिटी भी घट जाए, या एसेट्स बढ़ जाए, कैपिटल बढ़ जाए, एसेट्स घट जाए, कैपिटल घट जाए, टोटल छह कंडीशन, यही तो कंडीशन होगा। और इसी कंडीशन के साथ आप बेसिक चीजें आपको मैंने समझाया। ठीक है बच्चे, तो आज के लिए तो हम बस इतना ही रखेंगे और एक फॉर्मेट बताएंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया। फॉर्मेट कुछ नहीं होता है बच्चे, फॉर्मेट में कुछ नहीं होता है। जैसे कि ये रहा, हम स्केल ले लेते हैं थोड़ा सा, आपको फॉर्मेट स्केल से बता दे रहे हैं ताकि आप भी स्केल के सहायता से बड़ा अच्छा से समझ लेंगे। ये मेरा लाइन रहा, थोड़ा सा मोटा कर लेते हैं, स्केल थोड़ा सा सीधा होना चाहिए, है ना। चलिए ये हो गया बच्चा, इसको मैं ऐसे घटा दिया, ऐसे ड्रॉ कर लिया, यहां से मैंने एक फॉर्मेट ड्रॉ किया, ठीक है। उसके बाद इसे हटा दिया। यहां पे आप लिखेंगे जो भी ट्रांजैक्शन होगा, जो भी लेन देन होगा, उस ट्रांजैक्शन को आप छोटा छोटा यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। और यहां लेंगे एसेट्स, ठीक है, और यहाँ पे लायबिलिटीज प्लस कैपिटल। ये थोड़ा एसेट्स का थोड़ा बड़ा ले सकते हैं, थोड़ा लायबिलिटी का और छोटा कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। आप चाहते हैं कि नहीं थोड़ा सा लायबिलिटी के लिए भी स्पेस छोड़ दें, तो आप बिल्कुल ही लायबिलिटीज के लिए भी स्पेस ले सकते हैं। तो लायबिलिटीज प्लस कैपिटल, ये हो गया फॉर्मेट। आप ऐसे भी लिख सकते हैं liabilities plus capital equal to assets, it, ये आप पे डिपेंड करता है बच्चा। भाई asset equal to liability plus capital लिखो या liability plus capital equal to asset लिखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग टीचर्स अलग अलग चीजें बता देते हैं। बस आपको ध्यान देना है कि मेरा जो राइट हैंड साइड है वो लेफ्ट हैंड साइड के बराबर होना चाहिए, मतलब जो एल एच एस है वो आर एच एस के इक्वल होनी चाहिए। अब कोई भी ट्रांजेक्शन आप ले सकते हैं और उस ट्रांजेक्शन को यहाँ पे आप सीरियल नंबर भी चाहते हैं तो ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पे आप सीरियल नंबर लिख भी सकते हैं, नहीं मन है तो सीरियल नंबर यहाँ वन लिख दिए और जो भी ट्रांजेक्शन है उसको लिखें और एसेट्स में नाम लिख देंगे, थोड़ा एसेट्स का बाइफर्केट करेंगे, मतलब अगर बिल्डिंग एसेट्स में दिखा सबसे पहले तो यहाँ थोड़ा सा बिल्डिंग वर्ड इस्तेमाल कर लेंगे।
आपको डेटर दिखा तो डेटर भी जोड़ लेंगे, आपको क्वेश्चन में कैश भी दिखा तो कैश भी जोड़ लेंगे, फर्नीचर भी दिखा तो फर्नीचर भी जोड़ लेंगे, है ना। लाइबिलिटी में आपको क्रेडिटर दिखा तो क्रेडिटर लिख लेंगे, लाइबिलिटी में आपको बिल्स पेबल दिखा तो बिल्स पेबल लिख लेंगे, और यहाँ पे कैपिटल का कैपिटल ही रहेगा। तो ये संभावना हो सकती है कि हेड आपको पता चल जाए, बिल्डिंग है, डेटर है, कैश है, फर्नीचर है, मतलब एसेट्स में बहुत सारा आपको नाम पता चल जाए, आपको कैश भी पता चल सकता है, है ना। तो जब भी इतना नाम, जितने नाम पढ़े पता चलेगा आपको ट्रांजेक्शन्स को पढ़ के, उतने कॉलम आपके बनते जाएंगे, ठीक है ना, प्लस होते जाएंगे। मान लो ये तो टोटल एसेट्स की बात कर रही है ना, तो इस एसेट्स में एसेट्स में आपको बिल्डिंग हो सकता है, डेटर हो सकता है, कैश हो सकता है, फर्नीचर हो सकता है, यहाँ भी कैश लिख दिया, सॉरी यहाँ बैंक लिख लो तो बैंक भी हो सकता है, और न जाने कितना स्टॉक भी हो सकता है बच्चे, कोई बड़ी बात नहीं है, हम स्टॉक भी लिख सकते हैं, ठीक है ना, कोई बड़ी बात नहीं है, हम यहाँ स्टॉक भी लिख सकते हैं, बैंक भी लिख सकते हैं, जो भी होगा वो लिख सकते हैं। तो ये अब अब सवाल ये उठता है कि सर ये नाम हम कैसे पता करेंगे? भाई नाम पता करने के लिए मैं नेक्स्ट डे आपको क्वेश्चन करा रहा हूँ ना, तो बहुत अच्छा से नाम पता चल जाएगा। तब तक के लिए आज बाय रहने देते हैं, टेक केयर। और प्लीज आप जो भी हमने कॉन्सेप्ट बताया है बढ़ने घटने का, आप उसको जरा समझेंगे, फिर हम आपको रूल्स भी लिखवा देंगे कौन से ट्रांजेक्शन में बढ़ेगा, क्या बढ़ेगा, क्या घटेगा, बिल्कुल ही रूल्स लिखवाने वाला हूं। लेकिन फिलहाल जो अभी आपको बेसिक्स बेसिक बातें बताया हूं, प्लीज उसको आप गो थ्रू करेंगे और उसको समझेंगे, ठीक है बच्चे, थैंक यू.